अब हम बात करेंगे वायर्शाग चूल के बारे में नेटवर्क एड्मिनिस्टेशन के लिए यहाँ एक ऐसा इंट्रिस्टिंग टूल है कि कोई भी फिल्ड हो चाहे वो नेटवर्क, सेक्यॉर्टी, अप्लिकेशन या फिस सर्वर कभी न कभी इसकी जरूरत जरूर पड़ती हैं क्योंकि नेटवर्क में या सर्वर में इशू आने पर यह टूल हमें आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है कि प्रॉब्लम किस पॉइंट पर है तथा क्यों है तो फिर चलिए देखते हैं कि वायशार्ट में हम क्या सीखेंगे सबसे पहला टॉपिक है बेसिक्स ओफ वायशार्ट दूसरा इंस्टॉलेशन ओफ वायशार्ट तीसरा पाकेट कैट्टरिंग यूजिंग वायशार्ट और फिर आखिर में हम उन पाकेट्स को एनलाईज करेंगे वाई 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 शाक तो सबसे पहला सवाल यह उठता है कि हम वाई शाक को क्यों यूज करें तो इसका अंसर है कि ये मल्टिपल प्लाटफॉर्म्स को सपोर्ट करता है जैसे कि विंडोज, लाइनेक्स, एक्सॉलरीज, एक्सेटरा यह यूजर फ्रेंली इंटरफेस है और इसकी बहुत महत्वपून फंक्शनालिटी है पैकेट्स को डिकोड करके एसकाई और हैक्स फॉर्माट में शो करना अब हम वाई शाक के कुछ परपस देखेंगे जैसे कि Network Administrators इसे यूज करते हैं Network Problems को Troubleshoot करने के लिए Network Security Engineers वाई शाक को यूज करते हैं Security Problems को एक्जामिन करने के लिए और Developers वाई शाक को यूज करते हैं Debug Protocols इंप्लिमेंट करने के लिए वाई शाक एक Network Packet या Protocol Analyzer है जो की Network Packets को Capture करने की कोशिश करता है और Packets के जादा से जादा Details डिस्प्ले करता हैं आज की समय में वाई शाक केस वान आप दी बेस्ट ओपन सोर्स सॉफ्ट्वेर है पॉर Packet Analysis based लिथ जादाई वाई करने का सम समय में की'm पॉर Packet जादा करने का लिए जहके भूर के ऑब का भूर insider